और घर जाके एक्स्ट्रा पढ़ोगे कोई चीज और उसमें कोई चीज समझ में नहीं आएगी तो हमें पूछोगे, जो तुमसे होना नहीं है, अभी तक नहीं होता। क्योंकि हम क्लास में पूछते हैं, हम यहां से रटा के याद करके अच्छे से भेजते हैं सबको घर। जाते समय सबको याद होता है, समझाते हैं, समझ में आ गया, आ गया, याद कितनों को है, सब हाथ खड़े करते हैं। और दूसरे दिन तीसरे दिन वापस पूछते हैं कि कल दो दिन में पढ़ाया वो बताओ कितनों को याद है, तो सात या आठ लोग हाथ खड़ा करते हैं, बाकी लोग यूं नजरें नीचे करके जो है बैठाते हैं हम क्लास में। तो स्थिति ये है कि एक्स्ट्रा पढ़ना तो बहुत दूर की बात है, हम जो पढ़ाते हैं उसको याद करके आना ही अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज जो होता है वो भी होता नहीं है। तो इसलिए ये अगर कोई, और उसके बाद भी हम परमानेंटली जैसे जो शिवा है और जब भी अब आएगी तो वो खुद भी ये बाहर बैठ के बच्चों का एवोल्यूशन, तो हमारे जो मेंस दिए हुए बच्चे होते हैं पिछली vacancy के अंदर, या हमें लगता है कि ये इंटेलिजेंट बच्चे हैं और अब इनकी कोचिंग पूरी हो गई है लेकिन अगली vacancy देंगे, तो इस तरह के इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हर क्लास के बाहर जो है वो बैठते हैं। आपको कोई भी डाउट है तो आप उनको अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, आप कोई भी आंसर लिख के लेके आते हैं तो आपका आंसर भी वो चेक करते हैं, आंसर में क्या लिखा जाना चाहिए। तो इस तरह से गाइड करने के लिए यहाँ पे खूब है, लेकिन पढ़ने वाले लोग नहीं है। सही बात यह है कि स्टूडेंट्स को हमसे शिकायत नहीं होती, हमें स्टूडेंट्स से हमेशा शिकायत रहती है कि हम लोग जितनी मेहनत कर रहे हैं उतनी मेहनत तुम लोग नहीं कर रहे हो। और फिर हम उनको कहते भी हैं कि आपको और कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। हम जो टीचर्स हैं हमारे यहाँ सब खूब हम पैसे वाले लोग हैं, जिंदगी में खूब सफल हो चुके हैं, हमारे पास गाड़ी है, बंगला है, बैंक बैलेंस है, सब है, तुम्हारे पास क्या है? कुछ नहीं बच्चों के पास। फिर भी हम कहते हैं कि देखो हम जो लोग हैं वो सुबह सात बजे आते हैं और शाम को सात बजे तक दस दस घंटे बारह बारह घंटे क्लास लेते हैं। अगर हमारे पास सब कुछ होते हुए हम इतनी मेहनत कर रहे हैं तो तुम्हारे पास तो कुछ है ही नहीं। इसलिए तुम्हें तो करनी ही चाहिए कि भाई मेहनत करने की प्रेरणा कहां से लेनी है? मेहनत करने की प्रेरणा आगे जो खड़ा टीचर है उससे लेनी है, उसके पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी वो बारह घंटे मेहनत कर रहा है और तुम कुछ भी नहीं है, फिर भी तुमसे बारह घंटे। तो जितने टीचर मेहनत कर रहे हैं उतनी तुम भी कर लो, रोज बारह घंटे तुम पढ़ाई कर लो, रोज दस घंटे तुम पढ़ाई कर लो, रोज आठ घंटे तुम पढ़ाई कर लो, लेकिन नहीं होती तुमसे। तो इसलिए स्टूडेंट्स को टीचर से शिकायत नहीं होती, संस्थान से शिकायत नहीं होती, संस्थान को टीचर्स को स्टूडेंट से शिकायत होती है कि जितनी मेहनत हम कर रहे हैं तुम पे, उतनी मेहनत तुम लोग नहीं कर रहे हो। तो एक तो ये, और दूसरी जो शिकायत इस तरह की हो सकती है कि भाई टेस्ट है वो कभी-कभी शेड्यूल, वैसे तो हर मंडे को टेस्ट लेते हैं और आ, कोशिश भी करते हैं कि उसका रिजल्ट जो है वो टाइम पे निकाल दें, तो रिजल्ट कई बार टाइम पे नहीं निकलता है और वो रिजल्ट हम जानबूझ के नहीं निकालते क्योंकि वातावरण होना चाहिए, कोई लोग इंग्लिश बोलने वाले होने चाहिए। तो टीचर जब इंग्लिश में पढ़ा लिखाता है या इंग्लिश में बोलता है तब वो रात तीन सौ पैंसठ दिन अपने आसपास रोजाना छह घंटे की क्लास में थोड़ी थोड़ी इंग्लिश सुनेगा तो उसके इंग्लिश का फोबिया, और वो सुनते समय थोड़ा गौर से ढंग से सुनना शुरू कर देगा और इंग्लिश के टर्म्स लिखना शुरू कर देगा तो उसका इंग्लिश का फोबिया खत्म हो जाएगा और उसकी इंग्लिश भी इंप्रूव हो जाएगी। तो इसलिए ये जो फायदा है, इस वजह से ये बाइलिंगुअल बैच होता है जिसमें हिंदी और इंग्लिश, और ये फायदेमंद ही यही रहता है। एक्सक्लूसिवली जो है वो इंग्लिश मीडियम का बैच या एक्सक्लूसिवली हिंदी मीडियम का बैच उतना ज़्यादा फ्रूटफुल होता भी नहीं है। तो इस वजह से जो है तो दोनों लैंग्वेज में होता है। नियमित टेस्ट होते हैं आपके, जो हर मंडे को टेस्ट होता है, एक मंडे को ऑब्जेक्टिव होता है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, नेक्स्ट मंडे को वापस सब्जेक्टिव टेस्ट होता है मेंस के अप्रोच के हिसाब से। और मोटिवेशनल स्पीकर्स खूब हैं, एक सबसे बड़ी स्प्रिंग किसी भी इंस्टीट्यूट की विशेषता ये तो होती है। और मोटिवेशनल स्पीकर्स आपको मोटिवेट करने के लिए जो है वो टॉपर्स जो पहले सेलेक्ट हो रखे हैं वो खूब आ, हमारे पुराने जो स्टूडेंट्स हैं वो Springboard के प्रति इतना अपनत्व, इतना घर जैसा Springboard को मानते हैं कि वो जब भी जयपुर आते हैं तो वो यहाँ आ ही जाते हैं, और यहाँ आते हैं तो नवीन जी उनको किसी न किसी क्लास में ले जाके खड़ा कर ही देते हैं। तो इसलिए वो खूबी हैं। फिर आप स्टूडेंट खुद ही तंग हो जाते हैं कि सर अब रहने दो, सिलेबस नहीं खींच रहा है आगे, इसलिए प्लीज़ हमारे जो है वो क्लासें लगा दो, अब थोड़ा मोटिवेशन रहने दो, मोटिवेशन ज़्यादा हो गया, पढ़ाई थोड़ी कम हो रही है, और अगला असली मोटिवेशन जो है वो पढ़ाई से ही आएगा। अब हमें ये समझ में आ गया कि इतने भाषण सुनने से मोटिवेशन नहीं आता है, असली मोटिवेशन पढ़ने से आता है, और हम पढ़ तभी पाएंगे जब थोड़े भाषण आप कम कर दोगे। तो इस तरह से ये जो जितनी विशेषताएं होती है, ये सारी विशेषताएं जो है वो Springboard Academy में है। ओके, इतनी बात कर दी है तो अब मेरे ख्याल से मुझे टाइम थोड़ा ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया, और पीछे जो है वो इतने वक्ता भी हैं। अब मैं आपके बारे में बात कर लूँ थोड़ी सी। अब इस बारात के दूल्हे तो आप हो, डिपेंड, ये सारी बातें एक तरफ, अब आपको अपने बारे में सोचना है कि आप ras बन सकते हैं या नहीं बन सकते, ये आप ही तय करेंगे, और बाकी सारी चीजें गौण हैं, कोई मतलब नहीं है। अगर आपने ठान रखा है कि आपको ras बनना है और आपके अंदर आपका जो विल पावर है वो मजबूत है, तो आपको दुनिया की कोई ताकत ras बनने से रोक नहीं सकती। और अगर आपने खुद ने शस्त्र डाल दिए हैं, आपने खुद ने हार मान ली है, आपका खुद का विल पावर ज्यादा मजबूत नहीं है, तो मैं तो क्या, साक्षात ईश्वर भी इस धरती पे अवतार ले ले तो वो भी आपको ras नहीं बना सकता। इसलिए सबसे ज्यादा अगर आपको सोचना है, कोचिंग के बारे में ज्यादा नहीं सोचना है, बुक्स के बारे में ज्यादा नहीं सोचना है।
और किसी मोटिवेशन के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको केवल अपने बारे में सोचना है कि मैं ras बनने का विल पावर मेरे अंदर कितना है। क्योंकि वो नॉर्मली जो है कुछ लोगों को जस्ट ये कोई मूवी देखते हैं और उसमें आईपीएस का रोल, ये गंगा जल देखते हैं और गंगा जल देखते ही बाहर निकलते ही कि बस अब अपने को भी चाहिए फुल इज्जत और इसके लिए अपन बनेंगे आईपीएस। और आईपीएस कैसे बना जाता है पूछोगे इधर उधर, और एकदम से जोश आया और चार दिन में जो जोश ठंडा हो गया। या किसी लड़की को प्रपोज किया, उसने मना कर दिया, अब तो कि अब तो मैं तुझे बन के ही दिखाऊंगा, तो इस तरह से जो जोश आया। या रिश्तेदारों ने कोई कटाक्ष कर दिया तुम पे कि वो क्या करता है तुम्हारा लड़का ऐसा, अच्छा उन रिश्तेदारों ने ऐसा कर दिया अब तो मैं करके बन के ही दिखाऊंगा। या कोई रिश्तेदार बना हुआ है, ras बना हुआ है और तुम गए मिलने के लिए और उसने टाइम नहीं दिया तुम्हें और तुम्हें जोश आ गया कि अब तो मैं ras बन के ही दिखाऊंगा और इससे ऊपर बन के दिखाऊंगा और ये वापस मेरे से मिलने आएगा, मैं भी इसको टाइम नहीं दूंगा। अगर ऐसे कारणों से आपको अगर जोश आया है तो आप में बनने की संभावनाएं बहुत कम है। ऐसे कारणों से जो जोश आता है वो जोश बहुत क्षणिक होता है। सही जोश है कि आपके भले किसी ने कुछ नहीं किया है, इनमें से एक भी घटना घटित नहीं हुई है, लेकिन सुबह उठते ही और शाम तक तुम्हें ये लगता है कि तुम ये बनने के लिए ही जन्मे हो, तुम साधारण आदमियों की तरह कीड़े मकोड़ों वाली जिंदगी जीने के लिए बने ही नहीं हो। और दिन के हर पल हर जगह तुम जब भी तुम्हारे आसपास से कोई भी अफसर निकलता है तो कि यार मुझे भी बनना है। उस अफसर ने कोई अपमान नहीं किया, कुछ नहीं किया, लेकिन उसको देखा तो कि मुझे बनना है। टीवी पे, सोशल मीडिया में, कहीं पे भी कुछ देखो, कहीं पे भी देखा, ओटीएस के आगे से निकले तो कि यार अपने पास भी। अफसर की गाड़ी निकली, बत्ती लगी हुई, नेम प्लेट लगी हुई, यार ये अपने पास भी होनी चाहिए। आलीशान कोठी के सामने से निकले, अरे यार अपने भी कोठी ऐसी होनी चाहिए। रामबाग पैलेस के आगे से निकले, अरे यार रामबाग में जाके लंच करना पड़ेगा। या एयरपोर्ट के आगे से निकले, अरे यार ये कौन लोग होते हैं जो रात दिन हवाई जहाज में उड़ते रहते हैं, अपने को भी कुछ वैसा ही बनना है। तो ये चीज हर जगह दिन में आपको अगर फील होती है और फिर आपको लगता है कि आप ये जगह जगह लाइनों में खड़े रहने के लिए नहीं जन्मे हो। एक ही जीवन है मनुष्य जीवन, इसको या तो कीड़े मकोड़ों की तरह बिता दो या फिर इस जीवन को शहंशाहों की तरह जी लो। और शहंशाहों की तरह जीने के लिए जिंदगी में सफल होना पड़ेगा और वो सफलता हासिल करने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, किसी भी हद तक जा सकता हूँ। इसका मतलब पेपर नहीं चुराना है, नकल नहीं करनी है, मैं मेहनत करने वाली बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो हाँ, वो कांटेक्ट मत कर लेना उससे किसी से पेपर वाले से, ठीक है। तो कि भाई मेहनत करने के लिए जो है मैं किसी हद तक जा सकता हूँ, और वो अगर आपके अंदर वो भाव है तो सोते जागते उठते बैठते वो चीज आप, आप खुद ही अपने मोटिवेशन जो है वो होंगे, और आप खुद अपने मोटिवेशन है तो फिर आपको और किसी तरफ देखने की जरूरत ही नहीं है। तो इसलिए वास्तव में ऐसा मोटिवेशन आपके अंदर है या नहीं है, सबसे अच्छे जिंदगी में सफल होने की भूख आप में है या भूख होनी चाहिए। सफल होने की एक तो होता है विचार, एक होती है इच्छा सफल होने की, और एक होती है प्रबल इच्छा सफल होने की, और एक होती है सफल होने की भूख। ये भूख के जब भूख लगती है ना तो बिना भोजन के आदमी रह ही नहीं सकता। तो जिस व्यक्ति को सफलता की भूख है वो बिना सफल हुए जिंदा ही नहीं रह सकता। उतनी वैसी वाली अगर भूख आपके अंदर सफल होने की है, और वो 24 घंटे है, ऐसा नहीं कि एक दिन में 2 घंटे 3 घंटे ऐसे आते हैं जब आपको इस तरह का जोश आता है, नहीं, वो 24 घंटे आपके अंदर वैसी वाली भूख है सफल होने की, तो आप जो है वो सफल होंगे। और ये सफलता की ये कंटिन्यूटी भी होनी, इसमें एक निरंतरता होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि जोश आया और ठंडा हो गया और फिर आया और फिर ठंडा हो गया, नहीं, कंटिन्यूटी भी होनी चाहिए। और अगर वो चीज है तो वो अपने आप आपको मेहनत करवा देगी, क्योंकि दूसरा जो रास्ता होता है सफल होने का, कठोर परिश्रम का कोई विकल्प नहीं होता, कठोर परिश्रम करना ही है। लेकिन अगर आप में सफलता की भूख है तो वो आपको मेहनत भी कठोर परिश्रम करवा देगी। कठोर परिश्रम करने के बाद जो है आत्मविश्वास होना चाहिए। तो अगर आप कठोर परिश्रम कर रहे हो तो अपने आप आपका आत्मविश्वास बना रहेगा, आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही है, लगातार अच्छी चल रही है, मेहनत कर रहे हो और चीजें याद हो रही है आपको, तो आपको रोजाना जोश आएगा कि आज मैं ऊपर आसमां नीचे। और अगर मेहनत नहीं होती है, पढ़ाई अच्छे से नहीं चलती है, तो फिर आदमी का आत्मविश्वास भी डोल जाता है, यार मैं तो बनूंगा कि नहीं बनूंगा, और फिर वो डिप्रेशन में भी जाता है। तो सफलता की भूख है तो उससे अपने आप मेहनत होगी, मेहनत होगी तो अपने आप आत्मविश्वास भी जो बना रहेगा, और आत्मविश्वास बना रहेगा तो पढ़ाई की कंटिन्यूटी, निरंतरता भी बनी रहेगी। तो ये सारी एक श्रृंखला है और ये श्रृंखला अपने आप चलती रहेगी जब तक कि आप खुद जो शुरुआत थी, जो आधार था, तो जो सफल होने की भूख, बस वो कमजोर कभी भी नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए मैं तो ये कहूंगा कि आज के सेमिनार में सबसे ज्यादा अगर आपको ध्यान, क्योंकि Springboard की बातें हैं वो Springboard में है, आप भले सोचोगे तो भी नहीं सोचोगे तो भी वो कमियां ज्यादा होनी नहीं है। ओके, कोचिंग्स, दूसरे कोचिंग्स की जो चीजें हैं वो है सब अपनी जगह, लेकिन तुम तुम्हारे लिए तुम ही हो और तुम्हारे अंदर सफल होने की भूख कितनी है और सफल होने के लिए किन चीजों की जरूरत है, क्या रणनीति जो है वो अपनानी चाहिए, ये जो है वो अभी जो टॉपर्स आएंगे।